Hello everybody, I hope आप सब हेल्दी होंगे। मैं हूं आपकी biology educator Shivani ma'am. Welcome back to Magnet Brains, जो आपको प्रोवाइड कराता है किंडरगार्टन टू क्लास ट्वेल्थ, हर क्लास हर सब्जेक्ट की क्वालिटी एजुकेशन, वो भी बिल्कुल फ्री। जी हाँ, आपने सही सुना, Magnet Brains प्रोवाइड कराता है अनपेड सब्सक्रिप्शन। आपको किसी भी क्लास किसी भी सब्जेक्ट को पढ़ने के लिए कोई भी पेड सब्सक्रिप्शन लेने की ज़रूरत नहीं है, चाहे वो cbsE बोर्ड हो, यूपी बोर्ड हो, बिहार बोर्ड हो या एमपी बोर्ड हो। आपको हर क्लास हर सब्जेक्ट के टॉपिक वाइज एक्सप्लेनेशंस मिलेंगे और साथ में मिलेंगे ढेर सारे प्रैक्टिस क्वेश्चंस। इतना ही नहीं, आप अवेल कर सकते हैं E-Notes एंड E-book, जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है। तो चलते हैं आज की वीडियो की तरफ। आज की वीडियो है हमारी class 11th biology unit number 3, that is cell structure and functions. और इस यूनिट का हम एक चैप्टर कवर कर रहे हैं, सेकंड चैप्टर जो कि है biomolecules. आपके ncert में ये चैप्टर नंबर 9 है और हम इस चैप्टर की पूरी थ्योरी कंप्लीट कर चुके हैं, ncert सोल्यूशन कर चुके हैं और इसका हमने multiple choice question का पार्ट 1 कंप्लीट कर चुके हैं, जिसमें मैं क्वेश्चन नंबर 1 टू क्वेश्चन नंबर 20 लेकर गई हूँ। अब चलते हैं multiple choice question के पार्ट 2, जिसमें हम कंप्लीट करने वाले हैं क्वेश्चन नंबर 21 to 40। Are you guys ready? जल्दी बताइए, जिन बच्चों ने पहला वाला वीडियो नहीं देखा है प्लीज पहले वो वीडियो देख लीजिए, उसके बाद यहाँ पर आइए, क्योंकि मैं टॉपिक वाइज पूरे क्वेश्चंस डालती हूँ कि पूरे के पूरे टॉपिक कवर हो जाए, राइट। चले बेटा, तो जल्दी फटाफट सारे बच्चे अपने अटेंडेंस लगा दीजिए। अटेंडेंस कैसे लगाना है ये तो आपको बहुत अच्छे तरीके से पता है कैसे लगाना है अटेंडेंस। वीडियो को लाइक करना है और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है अपने दोस्तों, भाई बहन और पड़ोसियों को, जिससे वो भी आपके साथ जुड़ सके और अच्छे से पढ़ाई कर सके, राइट। तो चलिए विदाउट एनी फर्दर डिले हम स्टार्ट करते हैं आज का पहला क्वेश्चन, मतलब क्वेश्चन नंबर 21। तो चलते हैं क्वेश्चन नंबर 21 की तरफ बेटा। क्वेश्चन नंबर 21 क्या बोल रहा है? Identify X and Y in the given sequence. Okay, हमें यहाँ एक्स दिया है एंड वाई दिया है और एक इमेज दी है, राइट। तो हमें एक्स और वाई को क्या करना है, फाइंड करना है, सीक्वेंस बताना है कि एक्स क्या है और वाई क्या है, राइट। जल्दी बताइए, आपके 5 सेकंड शुरू होते हैं। आप पता है ना, 5 सेकंड देती हूँ मैं क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए, तो आपके 5 सेकंड शुरू होते हैं अब। 5 4 3 2 1, टाइम अप, टाइम अप। तो देखिए बेटा, पहला क्वेश्चन जो है कुछ ना कुछ तो यहाँ पर अमाइनो एसिड के बारे में पूछ रहे हैं, राइट। मैंने क्या बोला था, अमाइनो एसिड जो होता है, <coughs> एक्सक्यूज मी, अमाइनो एसिड जो होता है ये मीथेन का सब्सटीट्यूएंट होता है, राइट। यही बोला था मैंने, किसका सब्सटीट्यूएंट होता है, मीथेन का सब्सटीट्यूएंट होता है।
ये एक अमाइनो एसिड है। क्या है? अमाइनो एसिड, राइट। और ऐसे बहुत सारे अमाइनो एसिड आपस में जुड़ते जाते हैं और क्या फॉर्म करते हैं, जल्दी बताइए, और क्या फॉर्म करते हैं? बॉन्ड फॉर्म करते हैं, राइट। ये दूसरा अमाइनो एसिड हो गया, राइट। एक और अमाइनो एसिड मैं बना लेती हूँ बेटा। ऐसे बहुत सारे अमाइनो एसिड्स हैं। क्या है? बहुत सारे अमाइनो एसिड्स हैं, ओके। ये बहुत सारे अमाइनो एसिड्स जो हैं ये क्या काम कर रहे हैं, यहाँ देखिए, यहाँ पर ये आपस में क्या हो रहे हैं, जुड़ रहे हैं। कैसे जुड़ रहे हैं मैम, कैसे जुड़ते हैं ये? तो देखिए बेटा, यहाँ पर क्या होता है, अमाइनो एसिड के बीच में बनता है पेप्टाइड बॉन्ड। क्या बनता है? Peptide bond. यहाँ क्या है, एसिड है, और यहाँ पर क्या है, अमाइन है। और एसिड अमाइन जब पास में आते हैं तो यहाँ से निकल निकलता है वाटर। क्या निकलता है? वाटर। तो यहाँ पर एसिड से क्या निकल जाएगा? OH, राइट। एसिड से क्या निकल जाएगा बेटा? OH, और यहाँ से निकल जाएगा H, मतलब यहाँ से पानी हट गया, मैंने पानी हटा दिया, ठीक है। तो यहाँ पर बेटा जो बॉन्ड बनेगा वो क्या बनेगा, जल्दी बताइए। यहाँ पर जो बॉन्ड बनेगा वो ये बनेगा C, ये C तो था हमारा, डबल बॉन्ड O और NH, right. तो ये जो बॉन्ड है बेटा इसे हम कहते हैं पेप्टाइड बॉन्ड। इस बॉन्ड को हम कहते हैं पेप्टाइड बॉन्ड, राइट। और ऐसा यहाँ पर भी होगा, तो यहाँ से OH चला जाएगा और यहाँ से एक H चला जाएगा। क्या चला जाएगा? एक H चला जाएगा, राइट। तो यहाँ पर भी क्या बनेगा, C डबल बॉन्ड O और क्या होगा जल्दी बताइए, H N। तो ये भी क्या हो गया, एक पेप्टाइड बॉन्ड। ये भी क्या हो गया, एक पेप्टाइड बॉन्ड। तो कितने बॉन्ड दिख रहे हैं यहाँ पर? दो पेप्टाइड बॉन्ड। कितने के बीच में? तीन अमाइनो एसिड के बीच में। अब देखिए बेटा, जब मैंने अमाइनो एसिड को जोड़ा, क्या करा, अमाइनो एसिड को जोड़ा, तो पहला अमाइनो एसिड ये है और लास्ट अमाइनो एसिड ये है। सिर्फ तीन ही नहीं जुड़ते, बहुत सारे जुड़ रहे हैं, राइट। तो पहला अमाइनो एसिड ये और लास्ट अमाइनो एसिड वो। अब ये पहले अमाइनो एसिड में यहाँ पर क्या है, नाइट्रोजन है या नहीं, अमाइन है या नहीं, तो इससे हम कहते हैं एन टर्मिनल, इसे हम कहते हैं एन टर्मिनल, राइट। तो फर्स्ट अमाइनो एसिड में क्या होता है बेटा, एन टर्मिनल। वहीं पर जो लास्ट अमाइनो एसिड है, ये लास्ट अमाइनो एसिड है और यहाँ पर क्या है, सी ओ एच है, मतलब सी है, तो ये क्या हो जाएगा, सी टर्मिनल। क्या हो जाएगा, सी टर्मिनल। तो ये क्या हो गया, सी टर्मिनल। ये क्या है बेटा आपका, ये हो जाएगा आपका फर्स्ट अमाइनो एसिड अमाइनो एसिड को हम ऐसे लिखते हैं, राइट। ये क्या हो जाएगा हमारा, ये वाला लास्ट अमाइनो एसिड, ये क्या हो गया हमारा लास्ट अमाइनो एसिड, राइट। इतना क्लियर हुआ या नहीं, जल्दी बताइए। तो यहाँ पर एक्स क्या होगा, एन टर्मिनल, कहीं एन टर्मिनल दिया है, ये तो बिल्कुल नहीं होगा, ये भी नहीं होगा, इन दोनों में से होगा। अब इन्होंने बोला है कि वाई क्या है बेटा, सी टर्मिनल, तो यहाँ सी दिया है, यहाँ एन दिया है, मतलब बी ऑप्शन भी क्या हो जाएगा, इनकरेक्ट। और ये क्या हो गया, करेक्ट ऑप्शन। क्या हो गया, करेक्ट ऑप्शन। तो इसका आंसर क्या होगा बेटा, ए। क्या होगा, ए। इतना क्लियर हुआ या नहीं, जल्दी बताइए, इतना क्लियर हुआ या नहीं। तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए जल्दी से इसका, फटाफट बेटा स्क्रीनशॉट लीजिए। एक बार हम और आंसर चेक कर लेते हैं। तो हम आंसर चेक करते हैं, बिल्कुल करेक्ट है, ऑप्शन ए करेक्ट आंसर है, राइट। आगे बढ़ते हैं, तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 22 एंड क्वेश्चन नंबर 22 बोल रहा है बेटा, at some point a protein chain may be folded back on itself like a hollow woollen ball. ठीक है, तो आपने ऊन की बॉल देखी है, है ना। <coughs> मम्मी ठंडी के टाइम पे स्वेटर बना रही थी और मम्मी ने ऐसे बहुत सारा ऊन लेकर बैठी है, राइट। तो आपने क्या करा, उस ऊन को लपेटते गए लपेटते गए तो एक हॉलो बॉल बन गई। क्या बन गई, हॉलो बॉल। वैसे ही प्रोटीन के जो आ, मैं बात करूँ चेन होती है, पॉलीपेप्टाइड चेन होती है, उसमें फोल्डिंग्स हो जाती है। क्या हो जाती है, फोल्डिंग्स हो जाती है, तो एक hollow woollen ball like structure बनता है। दिस इज कॉल्ड, क्या बोलेंगे इसको, प्राइमरी, सेकेंडरी या टर्शरी स्ट्रक्चर ऑफ प्रोटीन, क्या बोलेंगे। और स्ट्रक्चर एंड फोल्ड और coil are held together in place by, यहाँ पर ये जो Uh, मैं बात करूं फोल्डिंग हो रही है, ठीक है, यहाँ पर जो कॉइलिंग हो रही है वो किसकी वजह से हो रही है, कौन इसको होल्ड करके रख रहा है, तो जल्दी बताइए क्या हो जाएगा इसका आंसर। ऑप्शन ए है secondary structure hydrogen bond, secondary structure peptide bond, tertiary structure hydrogen bond and primary structure peptide bond. मैंने आपको पढ़ाया ये, जल्दी बताइए क्या होगा, जल्दी जल्दी सबका आंसर आना चाहिए। बहुत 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 इजी क्वेश्चन है, राइट। तो क्या होगा बेटा यहाँ पर, टर्शरी स्ट्रक्चर हाइड्रोजन बॉन्ड। क्या होगा, tertiary structure hydrogen bond, right. Clear है या नहीं, जल्दी बताइए। तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए बेटा। जो बच्चे अभी आए हैं, जिन्होंने अभी तक वीडियो लाइक नहीं की है, तो प्लीज फटाफट जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए। ओके, चलिए तो आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। और आज का नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 23 एंड क्वेश्चन नंबर 23 बोल रहा है refer to the given figure. हाँ देख लिया हमने ये गिवन फिगर, ये तो ncert का फिगर है, उस पर लिखा भी हुआ है primary polypeptide chain, secondary structure दिख रहा है, formation of structure A and B, Could be due to. अच्छा, इनका कहना है कि प्राइमरी स्ट्रक्चर से सेकेंडरी स्ट्रक्चर बने। ऐसा क्या हुआ कि ये ए और बी सेकेंडरी स्ट्रक्चर बने? प्राइमरी स्ट्रक्चर में ऐसा क्या हुआ कि ए और बी सेकेंडरी स्ट्रक्चर बने? तो देखते हैं, हमने पढ़ाई है ऑलरेडी, पढ़ चुके हैं। ये क्या होता है बेटा, जल्दी बताइए। ऑप्शन ए है फॉर्मेशन ऑफ पेप्टाइड बॉन्ड। तो पहला स्ट्रक्चर जो बन रहा था आपको ऐसा हेलिकल स्ट्रक्चर, इनका कहना है वो किसकी वजह से बना है? पेप्टाइड बॉन्ड के फॉर्मेशन की वजह से। दूसरा बोल रहा है लिंकिंग टुगेदर टू और मोर पॉलीपेप्टाइड चेन, है ना। तो जो बी स्ट्रक्चर बना वो उसकी वजह से बना है कि दो पॉलीपेप्टाइड चेन के बीच में लिंक हो गई। तो मेरे को तो ये बिल्कुल गलत लग रहा है, ठीक है। क्या लग रहा है? बिल्कुल गलत, क्योंकि फॉर्मेशन ऑफ पेप्टाइड बॉन्ड तो प्राइमरी में ही हो गया था, उससे क्या डिफरेंस आया यहाँ पर? नहीं। Formation of hydrogen bond linking together two more polypeptide chain. तो यहाँ पर बेटा ये वाला जो ऑप्शन है ये तो ठीक है, ये तो ठीक है, पर वो गलत हो गया तो ऑब्वियस सी बात है ये भी गलत हो जाएगा, है ना। नहीं तो आप बोलो कि अब देखिए यहाँ फॉर्मेशन ऑफ हाइड्रोजन बॉन्ड, इनका कहना है कि पहले स्ट्रक्चर में हाइड्रोजन बॉन्ड की फॉर्मेशन हुई, तो ठीक है मान लेते हैं। फिर लिंकिंग टुगेदर ऑफ टू और मोर पॉलीपेप्टाइड चेन, बिल्कुल दो पॉलीपेप्टाइड चेन का या दो से ज्यादा पॉलीपेप्टाइड चेन की लिंकिंग हो रही है, बट किसके थ्रू? हाइड्रोजन बॉन्ड के थ्रू। किसके थ्रू? हाइड्रोजन बॉन्ड के थ्रू। नेक्स्ट है formation of hydrogen bond, formation of hydrogen bond, यहाँ पर भी हाइड्रोजन बॉन्ड फॉर्म हो रहा है, वहां पर भी हाइड्रोजन बॉन्ड फॉर्म हो रहा है, ठीक है। Formation of peptide bond, formation of peptide bond, तो देखिए ये बिल्कुल सही है, ये इससे मैं डिनाई नहीं कर रही। अब ये वो वाला आ गया कि मोस्ट अप्रोप्रिएट कौन सा है, क्या है मोस्ट अप्रोप्रिएट? बेटा फॉर्मेशन ऑफ हाइड्रोजन बॉन्ड की वजह से अल्फा हेलिकल स्ट्रक्चर तो बन गया, पर बीटा प्लेटेड शीट को बनाने के लिए हमको लिंक करना पड़ेगा दो या दो से ज्यादा पेप्टाइड चेन, किसके थ्रू? हाइड्रोजन बॉन्ड के थ्रू। किसके थ्रू? हाइड्रोजन बॉन्ड के थ्रू, ठीक है। इसलिए मैं बोल रही हूँ कि ऑप्शन बी जो है वो क्या जाएगा, करेक्ट आंसर। अब यहाँ पर चुनना है आपको मोस्ट अप्रोप्रिएट। अब आप जाते हैं बेटा, जैसे कि आप जा रहे हो, आपने पढ़ते पढ़ते यहाँ से गए, सेकंड पढ़ लिया आपने, ठीक है, यहीं पर आपको सी पढ़ लिया तो आपको मिल गया कि दोनों में हाइड्रोजन बॉन्ड होते हैं, आपने तो मैम यही पढ़ाया था, तो बिल्कुल सही है, है ना। बट यहाँ इसको भी तो पढ़ना पड़ेगा। इन्होंने कहा है लिंकिंग टुगेदर ऑफ टू और मोर पॉलीपेप्टाइड, हाइड्रोजन बॉन्ड के थ्रू एक और एक से, दो या दो से ज्यादा पॉलीपेप्टाइड चेन जुड़ रही है, तभी तो बन रहा है बीटा प्लेटेड शीट, राइट। तो ऑप्शन बी क्या हो जाएगा, मोस्ट अप्रोप्रिएट, राइट। चलिए एक बार देख लेते हैं, बिल्कुल सही है। चलिए तो आगे बढ़े बेटा, बताइए आगे बढ़े। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, और आज का नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 24, एंड क्वेश्चन नंबर 24 बोल रहा है which bond are indicate by X and Y in the given diagram. तो आपको ये डायग्राम दिख रहा है, मेरे को भी दिख रहा है मैम, ये तो यहाँ पर ये एक न्यूक्लियोटाइड है, ये दूसरा न्यूक्लियोटाइड है, ये जुड़े हुए हैं। ओके मैम, ये वाला है फाइव डैश एंड, ठीक है, ये है थ्री डैश एंड, तो ये तो एक न्यूक्लियोटाइड चेन हो गई।
बहुत लंबी होगी, हमें सिर्फ हमारे बोर्ड पे इतनी आई तो हमने इतना ही बनाया, राइट। दूसरा ये भी है, तो ये भी क्या है बताइए। यहाँ पर आपको क्या दिख रहा है कि मैम यहाँ पर ये फॉस्फेट जुड़ा है, मतलब ये क्या है, ये क्या है जल्दी बताइए। ये फाइव डैश एंड है, मतलब ये क्या है, थ्री डैश एंड है, तो ये क्या हो जाएगा आपका फाइव डैश एंड। ओके, क्योंकि दोनों एक दूसरे के एंटी पैरेलल होती है। क्या होती है, एंटी पैरेलल, राइट। इतना क्लियर हुआ या नहीं जल्दी बताइए, इतना क्लियर हुआ या नहीं? क्लियर है बेटा? चलिए तो अब देखिए क्या हो गया, यहाँ पर इन्होंने किसके बारे में पूछा, एक्स और वाई के बारे में। एक्स कहाँ है, अच्छा ये है, तो ये क्या है, एक्स क्या है, एक्स मुझे दिख रहा है फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड। क्या दिख रहा है, फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड, क्योंकि दो न्यूक्लियोटाइड चेन के बीच में यहाँ पर क्या बन रहा है, डायस्टर बॉन्ड। ये एक बॉन्ड बन गया डायस्टर बॉन्ड और एक ये बन गया, तो दो बॉन्ड बन रहा है, इसको हम क्या बोलेंगे, फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड। तो एक्स क्या हो जाएगा बेटा, फॉस्फो डायस्टर बॉन्ड, लिंकेज या बॉन्ड। ओके, और यहाँ पर क्या है बेटा, साइटोसिन है और ग्वानिन है, मतलब सी जी के बीच में क्या है, बॉन्ड बन रहे हैं। और कितने बॉन्ड दिख रहे हैं, तीन बॉन्ड दिख रहे हैं, वन टू थ्री, मतलब थ्री कौन से बॉन्ड होंगे, हाइड्रोजन बॉन्ड। कौन से बॉन्ड होंगे, हाइड्रोजन बॉन्ड। तो ये क्या हो जाएगा बेटा, एच बॉन्ड। ठीक है, ए टी के बीच में कितने होते हैं, दो हाइड्रोजन बॉन्ड, और जी सी के बीच में कितने होते हैं, तीन हाइड्रोजन बॉन्ड। कितने होते हैं, तीन हाइड्रोजन बॉन्ड, राइट। तो जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, जल्दी स्क्रीनशॉट लीजिए। क्या आपने स्क्रीनशॉट ले लिया, एक बार चेक कर लेते हैं हम। ओके, एक बार चेक कर लेते हैं। बिल्कुल, क्या कहीं दिख रहा है आपको? पहला है ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड। ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड किसके बीच में बनता है बेटा, जल्दी बताइए। ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड जो है वो शुगर प्लस नाइट्रोजनस बेस के बीच में बनता है, तो ये तो नहीं था, राइट। हाइड्रोजन बॉन्ड किसके बीच में बनता है? हाइड्रोजन बॉन्ड जो है nitrogenous base plus nitrogenous base के बीच में बनता है, ठीक है, ओके, तो वाई तो सही है, है ना। फिर यहाँ पर फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड बिल्कुल सही है। फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड किसके बीच में बनता है? Fifth carbon of sugar plus phosphate के बीच में, ये सही है। और यहाँ पर nitrogenous base plus nitrogenous base के बीच में बनता है, ओके, समझ में आ गया। फिर फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड, एक मिनट, फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड पहले के साथ इसमें प्लस यहाँ पर थर्ड कार्बन ऑफ ऊपर वाला कार्बन है ना, तो यहाँ पर थर्ड कार्बन ऑफ ऊपर वाला न्यूक्लियोटाइड, ठीक है, इतना समझ में आया कि नहीं? तो ये हो गया हमारा। नेक्स्ट ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड, ऊपर लिख दिया हमने फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड, इसके बीच में बनता है phosphodiester bond and glycosidic bond. यहाँ पर ये गलत हो रहा है, ये तो सही है, वो गलत हो गया, यहाँ पर ये गलत हो गया, ये भी गलत हो गया। ओके, तो आपका क्या आंसर जाएगा बताइए? बी। क्या जाएगा? बी। तो बी क्या हो जाएगा? करेक्ट ऑप्शन। बी क्या हो जाएगा बेटा? करेक्ट ऑप्शन, राइट। चलिए एक बार चेक कर लेते हैं, बिल्कुल सही है, तो हमारा ऑप्शन बी क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर, राइट। ओके, इतना क्लियर हुआ कि नहीं बेटा बताइए? सारे के सारे बॉन्ड्स आपको क्लियर है या नहीं? तो अब नेक्स्ट चलते हैं बी डीएनए। तो आपके ट्वेल्थ की एनसीईआरटी में मॉलिक्यूलर बेसिस ऑफ इनहेरिटेंस में जो डीएनए का स्ट्रक्चर है बेटा, वो कौन सा स्ट्रक्चर है? B type of DNA, right. तो B DNA which is right handed double helical helix contain dash base pair. तो यहाँ पर ये डबल हेलिक्स स्ट्रक्चर होता है किसका बताइए? डीएनए का। इसमें इनका कहना है कि कितने बेस पेयर होते हैं पर टर्न इन, एक टर्न में कितने बेस पेयर होते हैं, और दूसरा पूछा है ये कि of the helix and each turn in that long. Okay, चलिए, तो इनका कहना है कि एक टर्न में कितने बेस पेयर होते हैं, तो आपको मैं पहले बता चुकी हूँ वन टर्न जो है इसमें कितने बेस पेयर होते हैं बेटा? टेन बेस पेयर होते हैं। कितने बेस पेयर होते हैं? टेन बेस पेयर। ये थोड़ा सा मैं बता दे रही हूँ क्योंकि ये थोड़ा सा थोड़ा सा हाई लेवल पे चला गया, मतलब ट्वेल्थ क्लास पे चला गया। तो टेन बेस पेयर्स होते हैं। ओके, और यहाँ पर हर बेस पेयर के बीच का जो डिस्टेंस होता है, है ना, each base pair, each base pair, हम बेस पेयर को ऐसे लिखते हैं, right, each base pair have, each base pair का जो डिस्टेंस है बेटा वो कितना होता है यहाँ पर पॉइंट थ्री फोर नैनोमीटर, या मैं बोल दूं क्या, और three point four angstrom, right. Clear है? इतना क्लियर हुआ या नहीं, जल्दी बताइए। नेक्स्ट है, अब ईच बेस पेयर के बीच का डिस्टेंस इतना है और यहाँ पर एक टर्न में कितने बेस पेयर है? टेन। तो हम क्या करेंगे, एक टर्न का डिस्टेंस कितना हो जाएगा, है ना, तो वन टर्न में जो डिस्टेंस आपको देखने को मिलेगा वो कितना हो जाएगा, टेन इंटू zero point three four, ये हम नैनोमीटर में निकालेंगे तो कितना हो जाएगा थ्री पॉइंट फोर नैनोमीटर। और अगर मैं इसी को किसमें निकालूं बताइए, अगर इसको मैं एंगस्ट्रॉन्ग में निकालूं तो ये कितना हो जाएगा थर्टी फोर एंगस्ट्रॉन्ग। कितना हो जाएगा थर्टी फोर एंगस्ट्रॉन्ग, ठीक है। तो ये क्या है, distance between between base pair, distance between base pair, right. Clear है इतना? जल्दी से स्क्रीनशॉट लीजिए। तो स्क्रीनशॉट ले लिया। अब इन्होंने कहा कि एक टर्न की पूछिए ना, पर टर्न, तो यहाँ पर, अ, कंटेन हेलिक्स कितने बेस पेयर होते हैं? 10 बेस पेयर होते हैं, ठीक है, ये दो कैंसिल हो गया, राइट। फिर उसके बाद इन्होंने पूछा है कि यहाँ पर हर एक टर्न में कितना डिस्टेंस है, कितना लॉन्ग है ये, तो यहाँ पर एक टर्न में कितने 10 बेस पेयर है और एक बेस पेयर, दो बेस पेयर के बीच का जो डिस्टेंस है वो कितना है, 0.34 नैनोमीटर या 3.4 एंगस्ट्रॉम, राइट। तो हम एंगस्ट्रॉन्ग, यहाँ पर एंगस्ट्रॉन्ग की बात करेंगे क्योंकि नैनोमीटर दिया ही नहीं है, तो एंगस्ट्रॉन्ग की बात करेंगे तो यहाँ एक, अ, जो दो मतलब बेस पेयर के बीच का जो डिस्टेंस है वो कितना हो जाता है आपका, यहाँ पर होगा आपका 3.4 एंगस्ट्रॉन्ग। और हमें निकालना है एक टर्न का, तो एक टर्न में कितने बेस पेयर होते हैं, 10 बेस पेयर होते हैं, तो हमें क्या करना है, इंटू 10 किससे, three point one four, uh, three point four angstrom से, तो आपका जो आंसर आ रहा है वो कितना हो रहा है, 34 एंगस्ट्रॉन्ग। कितना हो रहा है, 34 एंगस्ट्रॉन्ग। ओके, तो बी ऑप्शन जो है वो क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर। बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर, राइट। तो जल्दी से स्क्रीनशॉट लीजिए इसका, फटाफट स्क्रीनशॉट लीजिए। क्या आपने स्क्रीनशॉट ले लिया है बताइए, एक बार चेक कर लीजिए, बिल्कुल सही है। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number, uh, 26, the most important form of energy currency in living system is the bond energy in a chemical called. ठीक है, तो हम बात करते हैं किसकी, एनर्जी करेंसी की, है ना। तो मैंने आपको बहुत बार बोला होगा एटीपी, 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 ठीक है। तो एटीपी जो है बेटा वो लिविंग बॉडी की या लिविंग सेल की या लिविंग सिस्टम की क्या है, एनर्जी करेंसी है। क्या है, एनर्जी करेंसी, राइट। जैसे कि हमारे यहाँ रुपी चलता है, राइट, वो हमारी करेंसी है, वैसे ही लिविंग स्टेट की जो एनर्जी करेंसी है वो क्या हो जाएगी, एटीपी। एटीपी का फुल फॉर्म क्या है, एडिनोसिन डाइफॉस्फेट या ट्राइफॉस्फेट। यहाँ टी का फुल फॉर्म होता है ट्राई, डी का फुल फॉर्म होता है डाई, एम का होता है मोनो, राइट। तो देखिए यहाँ पर A M P, A D P और ए टी पी, राइट। बच्चों को बड़ा डाउट होता है कि क्या होते हैं। देखिए एडिनोसिन क्या होता है बेटा, एडिनोसिन क्या होता है मैम? एडिनोसिन तो हमारा न्यूक्लियोटाइड था, क्या न्यूक्लियोसाइड था? न्यूक्लियोसाइड था। एडिनाइलिक एसिड क्या था? न्यूक्लियोटाइड। बट एडिनोसिन जो था वो तो क्या हो जाएगा आपका न्यूक्लियोसाइड। तो न्यूक्लियोसाइड में क्या जोड़ दिया हमने, एक फॉस्फेट, तो वो क्या कहलाएगा, एडिनोसिन, एडिनोसिन मोनोफॉस्फेट, ठीक है। फिर एडिनोसिन डाइफॉस्फेट, ठीक है। थर्ड क्या है? एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट, क्या हो जाएगा? एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट, क्लियर है। तो यहाँ पर एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट क्या है बेटा? एनर्जी करेंसी है। किसकी? लिविंग स्टेट की। किसकी? लिविंग स्टेट की, मतलब बॉडी की, राइट। वो किसी की भी बॉडी हो। तो जल्दी से स्क्रीनशॉट लीजिए इसका, जल्दी से स्क्रीनशॉट लीजिए। क्या आपने स्क्रीनशॉट ले लिया? या हम पहले आंसर ही देख लेते हैं यहीं पर। ओके, तो जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और हम आगे बढ़ते हैं। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, और नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 27। तो twenty, अ, 27 क्वेश्चन नंबर बोल रहा है कि what is denoted by X and Y in the given figure या ग्राफ। तो ये ग्राफ तो देखा देखा सा लग रहा है, कहीं तो देखा है इसको, कहीं तो देखा है, ये कहीं तो टकराया था आपसे रोड पर, राइट। तो कहाँ पहला जो है वाई एक्सिस में किसकी बात कर रहे हैं बेटा? वाई एक्सिस में पोटेंशियल एनर्जी की बात कर रहे हैं, एंड एक्स एक्सिस में किसकी बात कर रहे हैं? Progress of reaction. Progress of reaction का मतलब है सबस्ट्रेट जो है वो किसमें कन्वर्ट हो रहा है? प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो रहा है, राइट। सेम हम किसमें पढ़ते हैं? केमिस्ट्री में भी पढ़ते हैं, काइनेटिक एनर्जी में पढ़ते हैं हम, राइट। चलिए, तो यहाँ पर इन्होंने कहा कि ये क्या है? ये है सबस्ट्रेट या रिएक्टेंट। ये क्या है? सबस्ट्रेट और रिएक्टेंट। सबस्ट्रेट मैं बायोलॉजी के हिसाब से बोल रही हूँ, रिएक्टेंट मैं बोल रही हूँ केमिस्ट्री के हिसाब से, राइट। तो देखिए यहाँ पर इसको हम बोलते हैं बेटा, इसको बोलते हैं हम ट्रांजिशन स्टेट, और यहाँ पर सबस्ट्रेट और इस ट्रांजिशन स्टेट के बीच की जो गैप है, ये एनर्जी है, इसे हम बोलते हैं एक्टिवेशन एनर्जी। तो वाई क्या है? एक्टिवेशन एनर्जी। क्या है? एक्टिवेशन एनर्जी, राइट। क्या है बाय बेटा? एक्टिवेशन एनर्जी, राइट। वहीं पर मैं बात करूं किसकी? ये वाली, तो ये भी तो क्या हो जाएगी? एक्टिवेशन एनर्जी। ये भी क्या है बेटा? एक्टिवेशन एनर्जी, राइट। तो ये भी हमारी क्या हो गई? एक्टिवेशन एनर्जी। ओके, क्या हो गई? एक्टिवेशन एनर्जी। अब देखिए यहाँ पर, यहाँ पर बेटा एक चीज देखिए आप कि ये एक्टिवेशन एनर्जी है विदाउट एंजाइम, ठीक है, विदाउट एंजाइम, और ये है विथ एंजाइम।
तो हुआ क्या, जब हमने एनर्जी में, सॉरी, हमने रिएक्शन में एंजाइम को लेकर आए तो एक्टिवेशन एनर्जी क्या हो गई, कम हो गई, राइट। और हम जब यही रिएक्शन विदाउट एंजाइम करा रहे थे तो हमें एक्टिवेशन एनर्जी मतलब एनर्जी की रिक्वायरमेंट ज़्यादा थी सबस्ट्रेट को प्रोडक्ट में करने के लिए। अब बात आती है यहाँ पर देखिए क्या है बेटा, ये तो क्या हो जाएगा सबस्ट्रेट और ये क्या हो जाएगा प्रोडक्ट। तो बताइए किसकी एनर्जी कम है, सबस्ट्रेट की या प्रोडक्ट की? तो आप बोलोगे मैम प्रोडक्ट की कम है, क्योंकि प्रोडक्ट यहाँ पर आ रहा है और सबस्ट्रेट ऊपर है, तो सबस्ट्रेट की एनर्जी ज़्यादा है, प्रोडक्ट की कम है। तो ज़्यादा एनर्जी है और कम की तरफ जा रहे हैं, मतलब हम स्टेबल की तरफ जा रहे हैं, राइट। तो हम एनर्जी को रिलीज कर रहे हैं, लूज कर रहे हैं, तो ये कौन सी रिएक्शन हो जाएगी, एक्सोथर्मिक। कौन सी हो जाएगी, एक्सोथर्मिक रिएक्शन। कैसे? एक्सो का मतलब होता है बाहर, एंडो का मतलब होता है अंदर। यहाँ पर सबस्ट्रेट के पास थी ज्यादा एनर्जी और प्रोडक्ट के पास थी कम एनर्जी, और आपको पता है कि एनर्जी और स्टेबिलिटी का इनवर्स रिलेशन होता है। मैंने आपको बहुत बार पढ़ाया है कि एनर्जी और स्टेबिलिटी का इनवर्स रिलेशन होता है। अगर आपको स्टेबल करना है अपने आप को तो आपको एनर्जी को रिलीज करना पड़ेगा, लूज करना पड़ेगा, राइट। तो यहाँ पर हाई एनर्जी से लो एनर्जी की तरफ जा रहे हैं, मतलब अनस्टेबल से स्टेबल की तरफ जा रहे हैं, तो एनर्जी को क्या करना पड़ेगा, रिलीज करना पड़ेगा, लूज करना पड़ेगा। तो इस प्रोसेस को हम क्या बोलेंगे, इस रिएक्शन को हम क्या बोलेंगे, एक्सोथर्मिक रिएक्शन। क्या बोलेंगे, एक्सोथर्मिक रिएक्शन, राइट। तो जल्दी से स्क्रीनशॉट लीजिए इसका, जल्दी फटाफट स्क्रीनशॉट लीजिए। क्या आपने स्क्रीनशॉट ले लिया है बताइए। और इनका कहना क्या है, पूछना क्या था इनका, एक्स और वाई पूछ रहे थे, राइट। तो एक्स क्या है बेटा, एक मिनट जरा, अच्छा एक्स ये है, एक्स क्या है, एक्टिवेशन एनर्जी विद एंजाइम, मतलब in the presence of enzyme, और वाई जो है activation energy without enzyme, right. चलिए तो विथ एंजाइम विदाउट एंजाइम, ये तो उल्टा बोल रहे हैं कि विदाउट एंजाइम विथ एंजाइम गलत है। एक्टिवेशन एनर्जी विथ एंजाइम और यहाँ पर विदाउट एंजाइम, राइट। तो मेरे हिसाब से बी ऑप्शन सही है। नीचे तो कंसंट्रेशन की बात कर रहे हैं, राइट, कंसंट्रेशन की बात कर रहे हैं, ये तो कंसंट्रेशन की हम बात कर ही नहीं रहे यहाँ पर। तो हमारा बी ऑप्शन जो है वो क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर। क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर, राइट। इतना क्लियर हुआ या नहीं बेटा, जल्दी बताइए, इतना क्लियर हुआ तो स्क्रीनशॉट ले लो जल्दी से इसका। क्या आपने स्क्रीनशॉट ले लिया है बताइए, क्या आपने स्क्रीनशॉट ले लिया? तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, और आज का नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 28। क्वेश्चन नंबर 28 बोल रहा है बेटा, which one of the following graph show the effect of pH on the velocity of typical enzymatic reaction. मैंने बताया था आपको कि एक पर्टिकुलर टेम्परेचर पर और एक पर्टिकुलर पीएच पर एंजाइम की मैक्सिमम, अ, जो बात करूं एक्टिविटी शो होती है, राइट। तो एफिशिएंसी जो होती है एंजाइम की वो मैक्सिमम कब होती है, जब टेम्परेचर क्या हो, एक स्टेबल ऑप्टिमम टेम्परेचर हो और एक ऑप्टिमम पीएच हो।
तो कैसा ग्राफ देखने को मिलेगा आपको बताइए? पहला वाला ग्राफ देखने को मिलेगा पीएच और वेलोसिटी का, या दूसरा वाला ग्राफ मिलेगा, या थर्ड वाला एंड या फोर्थ वाला, ठीक है। तो पहला है कि स्ट्रेट मतलब धीरे धीरे लीनियर इंक्रीज हो रहा है, उसके बाद कांस्टेंट हो रहा है, ठीक है। दूसरा है सिग्मॉइड, थर्ड है आपका कि भाई यहाँ पर क्या हो रहा है, पहले बढ़ रहा है फिर कम हो रहा है, ओके। ये बताओ पैराबोला या हाइपरबोला है, जल्दी बताइए, पैराबोला या हाइपरबोला, याद है या नहीं पैराबोला हाइपरबोला बताइए, सबका कमेंट आना चाहिए ये कौन सा ग्राफ है, पैराबोला या हाइपरबोला, कैसे याद रखा है आपने। नेक्स्ट है नीचे जो लास्ट है डी, वो क्या है आपका स्ट्रेट लाइन। तो कौन सा ग्राफ बनता है बेटा, आपको मैंने ये ही वाला ग्राफ पढ़ाया है, क्या पढ़ाया, ये वाला ग्राफ। तो ये जो है यहाँ पर क्या मिल रही है, मैक्सिमम, मैक्सिमम एंजाइमेटिक एक्टिविटी मिल रही है, ठीक है, क्योंकि टेम्परेचर को कम करने पर या ज़्यादा करने पर, ऑप्टिमम टेम्परेचर से कम या ज़्यादा टेम्परेचर पे एंजाइम का स्ट्रक्चर क्या हो जाता है, खराब, राइट। ज़्यादा टेम्परेचर करने पर एंजाइम का जो टर्शरी स्ट्रक्चर है वो डीनेचर्ड हो जाता है, और कम करने पे, टेम्परेचर कम करने पे एंजाइम जो है वो कैसा हो जाता है, इनएक्टिव। और हम बात कर रहे हैं पीएच की, तो पीएच की कंडीशन में सेवन से ज़्यादा करोगे या सेवन से कम करोगे, दोनों कंडीशन में एंजाइम का जो टर्शरी स्ट्रक्चर है वो डीनेचर्ड हो जाता है, राइट। तो यहाँ पर जो ऑप्शन सी है या ग्राफ थर्ड वाला जो है वो क्या हो जाएगा, करेक्ट, क्या हो जाएगा, करेक्ट, राइट। तो जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका बेटा, जल्दी स्क्रीनशॉट लीजिए, ओके। तो देख लेते हैं एक बार, हाँ बिल्कुल सही है। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, और आज का नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 29। क्वेश्चन नंबर 29 है which one of the following graph show the effect of temperature on the velocity of typical enzymatic reaction. बेटा दोनों के लिए सेम डायग्राम होता है, सेम ग्राफ बनता है दोनों के लिए, अभी मैंने बताया, तो इसके लिए भी कौन सा जाएगा जल्दी बताइए, ऑप्शन सी। क्या जाएगा, ऑप्शन सी, राइट। क्लियर है या नहीं बताइए। ऑप्टिमम टेम्परेचर कितना होता है, देखिए मैं ह्यूमन की बात करूं तो 37 जो है 37.5 से लेकर 40 तक लेके चलते हैं, राइट। उससे ज़्यादा हो गया या उससे कम होगा, है ना। तो एक रेंज लेके चलते हैं टेम्परेचर की 25 डिग्री सेल्सियस टू 40 डिग्री सेल्सियस, इस पे एंजाइम काम करते हैं अच्छे से। इससे कम हुआ या इससे ज़्यादा हुआ टेम्परेचर तो एंजाइम जो है वो क्या हो जाते हैं, या तो इनएक्टिव हो जाएंगे या डीनेचर्ड हो जाएंगे, राइट। क्लियर है। चलिए तो नेक्स्ट चलते हैं, Michaelis Menten constant K M is equal to. भाई मैंने आपको के एम पढ़ाया था, मैंने बोला था ये क्या है, मिशेलिस मेंटन कांस्टेंट, ठीक है। ये किसको बताता है, ये क्या बताता है? ऑप्शन ए है द रेट ऑफ रिएक्शन, क्या ये रिएक्शन की रेट को बताता है? रेट ऑफ रिएक्शन क्या होती है, क्या मैंने आपको बताया था?
ये बताया था, ये क्या है? रेट ऑफ रिएक्शन, ठीक है, ये क्या है? Rate of reaction. D R by D T हो गया, D P by D T हो गया, ओके, ये क्या है? रेट ऑफ रिएक्शन। क्लियर है या नहीं, जल्दी बताइए। तो ये तो नहीं बताता है, ये तो रेट ऑफ रिएक्शन नहीं बताता है, ठीक है। दूसरा ऑप्शन है, ये तो गलत हो गया। दूसरा ऑप्शन है the rate of enzymatic activity, के एंजाइमेटिक एक्टिविटी के रेट को बताता है, ये भी नहीं है। थर्ड है substrate concentration at which reaction attain half of its maximum velocity. क्या ये सबस्ट्रेट का वो कंसंट्रेशन होता है जहां पर रिएक्शन अपनी हाफ मैक्सिमम वेलोसिटी को अटेन करता है, राइट। ये ऑप्शन डी है substrate concentrator, concentration at which the rate of reaction is maximum. इसे तो हम वी मैक्स बोलते हैं बेटा, इसको तो वी मैक्स बोलते हैं। ये वो कंसंट्रेशन है सबस्ट्रेट का जब जहां पर क्या मिलती है, वी मैक्स बाई टू मिलता है, राइट। रिएक्शन जो है उसकी हाफ, मैक्सिमम की हाफ क्या मिलती है यहाँ पर, वेलोसिटी मिलती है, राइट। तो ऑप्शन सी जो है बेटा वो क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर। क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर, राइट। तो जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, जल्दी स्क्रीनशॉट लीजिए। क्या आपने स्क्रीनशॉट ले लिया बताइए। तो चलते हैं, बिल्कुल सही है हमारा सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर। सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर, राइट। नेक्स्ट क्या है बेटा, question number 31 and question number 31 बोल रहा है enzymes are the most functional within the temperature range of. तो वही वाली बात हो गई कि यहाँ पर किस रेंज पर, टेम्परेचर के किस रेंज पर मैक्सिमम एंजाइमेटिक एक्टिविटी होती है, बताइए। किस, अभी मैंने बताया, आपने अगर मेरी बात सुनी होगी अच्छे से तो मैंने अभी बोला था कि किस टेम्परेचर पे एंजाइम अच्छे से काम करते हैं। 10 to 80 degree Celsius, minus fifteen to twenty five degree, ना बाबा, यहां पर 25 टू 40 डिग्री या 50 टू 60 डिग्री। बेटा देखो, मैं अगर बात करूं यहां पर, क्या बात करूं, एक मिनट, यहां पर बात करूं इस टेम्परेचर पे, यहां से यहां पर पहुंचेंगे तो एंजाइम डीनेचर्ड हो जाएंगे। क्या हो जाएंगे, डीनेचर्ड, राइट। यहां पर इनएक्टिव रहेंगे, क्या रहेंगे, इनएक्टिव, तो कैसे ही काम करेंगे, राइट। यहां पर काम करेंगे बट यहां पर तो इनएक्टिव रहेंगे, यहां पर क्या रहेंगे, इनएक्टिव। यहां पर एफिशिएंटली वर्क करेंगे, ठीक है, यहां पर एफिशिएंट होंगे, और जैसे कि अभी मैंने ऊपर बताया यहां तो एफिशिएंट होते ही हैं, ओके। यहां पर क्या हो जाएंगे, दोनों कंडीशन में डीनेचर्ड हो जाएंगे, दोनों कंडीशन में क्या हो जाएंगे, डीनेचर्ड।
क्लियर है? तो बताइए कौन सा ऑप्शन बनेगा? मेरे को तो एक ही दिख रहा है, कौन सा वाला? सी ऑप्शन। कौन सा? सी ऑप्शन, राइट। तो जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए फटाफट बेटा, स्क्रीनशॉट लीजिए, एक बार चेक कर लेते हैं हम। हाँ बिल्कुल सही है, राइट, क्लियर है बेटा। देखो एक एक चीज मैं आपको लिखवा रही हूँ प्लीज, हाँ तो आप ची-, आप भी हर एक क्वेश्चन को ना इसी तरीके से अटेम्प्ट करना, क्यों हो सकता है क्यों नहीं हो सकता, राइट। चलिए तो क्वेश्चन नंबर 32 है, inhibition of succinate dehydrogenase by malonate is an example of. क्या मैंने ये पढ़ाया था? पढ़ाया था कि नहीं बताइए कि inhibition of succinate dehydrogenase, succinate dehydrogenase क्या है बेटा? एंजाइम है। क्या है? एंजाइम, राइट। तो सक्सीनेट डिहाइड्रोजिनेज एंजाइम का इनहिबिशन कौन करता है? मेलोनेट, ठीक है। यहाँ पर कौन है भाई बताइए, ये क्या कर रहा है? ओके, तो बताइए कौन होगा ये? Non competitive inhibition, competitive inhibition, allosteric inhibition या नेगेटिव फीडबैक? जल्दी बताइए। क्या मैंने पावा बताया था आपको? क्या पावा बताया था? क्लियर है, पावा बताया था, पावा। और यहाँ पर, अ, ये जो सक्सीनेट डिहाइड्रोजनेज है, यहाँ पर इन दोनों में क्या होता है, ये दोनों के दोनों किसके एग्जाम्पल है? कॉम्पिटिटिव इनहिबिशन के एग्जाम्पल है, राइट। तो जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। हाँ बिल्कुल सही है, ऑप्शन बी जो है वो क्या है बेटा? करेक्ट आंसर, राइट। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, और नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा है जल्दी बताइए। तो क्या बोल रहे हैं बेटा ये क्वेश्चन नंबर 33 बोल रहा है which of the following is an example of isoenzyme. तो आइसो एंजाइम के कौन से एग्जांपल्स होता है बेटा जल्दी बताइए। तो आइसो एंजाइम अल्फा अमाइलेज क्या आइसो एंजाइम है, ग्लूकोकाइनेज आइसो एंजाइम है या लैक्टेट डिहाइड्रोजनेज आइसो एंजाइम है? जल्दी बताइए। आपके 5 सेकंड शुरू होते हैं, आप जल्दी बताइए फटाफट बेटा, जल्दी जल्दी। ओके, तो क्या हम आगे बढ़े? जल्दी बताइए, आपका आंसर आ गया है। तो बेटा alpha amylase, glucokinase and lactate dehydrogenase, ये तीनों के तीनों क्या है बताइए? All of these are isoenzyme. Alpha amylase का यूज कहाँ करते हैं? स्टार्च डाइजेशन में, राइट। वहीं पर ग्लूकोकाइनेज, ग्लूकोकाइनेज का यूज कहाँ करते हैं? ग्लूकोज से ग्लूकोज 6 फॉस्फेट जब हम बनाते हैं तो ग्लूकोकाइनेज का यूज होता है, राइट। लैक्टेट डिहाइड्रोजनेज का यूज कब होता है? जब हम लैक्टिक एसिड फर्मेंटेशन कराते हैं, राइट। तो ये हमारे तीनों के तीनों किसके एग्जाम्पल हो गए? आइसो एंजाइम के, राइट। चलिए तो जल्दी से देख लीजिए, बिल्कुल करेक्ट आंसर है हमारा ऑप्शन डी। ओके, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। आज का नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 34। तो क्वेश्चन नंबर 34 क्या बोल रहा है बेटा, देखिए Holoenzyme is the complete enzyme. Holoenzyme क्या होता है? Complete enzyme consisting of an apoenzyme and a cofactor. जो होलो एंजाइम होता है उसकी दो यूनिट होती है, एक होती है एपोएंजाइम और दूसरी होती है cofactor. Select the option that correctly identifies the nature of apoenzyme and cofactor. तो जैसे कि मैंने आपको एक स्ट्रक्चर बनवाया था जब मैंने कोफैक्टर पढ़ाया था आपको, कि कोफैक्टर में मैंने क्या बताया था कि ये क्या है कोफैक्टर और क्या है एपोएंजाइम, क्या है कोफैक्टर और एपोएंजाइम। तो इस तरीके का मैंने एक स्ट्रक्चर बनाया था, ठीक है। ये जो है बेटा ये क्या है एपोएंजाइम, और यहाँ पर कौन प्रेजेंट है, यहाँ प्रेजेंट है कोफैक्टर। कौन प्रेजेंट है? कोफैक्टर, राइट। तो ये क्या है कोफैक्टर, ओके, ये क्या है कोफैक्टर, और ये क्या है एपोएंजाइम, ये क्या है एपोएंजाइम। और इन दोनों को मिलाकर हम क्या बोलते हैं, इन दोनों को मिलाकर हम कहते हैं होलो एंजाइम। क्या कहते हैं? Holo enzyme. होलो एंजाइम का मतलब क्या होता है बेटा? Complete enzyme. होलो एंजाइम का मतलब क्या होता है? Complete enzyme. होलो एंजाइम का मतलब क्या है? Complete enzyme. ये क्या है? फंक्शनल एंजाइम है बेटा। क्या है? Functional enzyme. यहाँ पर कोफैक्टर जो होता है बेटा ये नॉन प्रोटीन पार्ट होता है एंजाइम का। क्या होता है? Non protein part of holoenzyme, non protein part of holoenzyme. और ये क्या होता है apoenzyme? Protein part of holoenzyme. ये क्या होता है? Protein part. क्लियर है? तो क्या बोल रहे हैं ये एपोएंजाइम के बारे में इन्होंने कहा कि ये प्रोटीन पार्ट होता है और कोफैक्टर जो है नॉन प्रोटीन पार्ट। और मैंने क्या बोला, हमें सारे ऑप्शंस देखने होते हैं, राइट। ये नॉन प्रोटीन बोल रहा है, ये प्रोटीन बोल रहा है, गलत हो गया। ये प्रोटीन है, ये प्रोटीन गलत है, यहाँ नॉन प्रोटीन, ये गलत हो गया, ये सही है। तो आपका ऑप्शन ए क्या हो जाएगा बेटा? करेक्ट आंसर। ऑप्शन ए क्या हो जाएगा? Correct answer, right. तो जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए फटाफट बेटा, स्क्रीनशॉट लीजिए। क्या आपने स्क्रीनशॉट ले लिया है बताइए? तो हम चेक कर लेते हैं ऑप्शन ए क्या हो जाएगा करेक्ट आंसर। ऑप्शन ए क्या हो जाएगा करेक्ट आंसर। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ और आज का नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 35। तो क्वेश्चन नंबर 35 बोल रहा है बेटा, read the given paragraph with few blanks, prosthetic group are compound, मतलब prosthetic groups are dash compounds distinguished from the cofactor. Okay, In being dash bound to the apoenzyme, for example in peroxidase and dash which catalyze the breakdown of hydrogen peroxide to water and this and this is the prosthetic group. तो देखिए जल्दी से पहले आपने अगर इसको समझ लिया होगा और अगर आप एक बार ट्राई करना चाहते हैं और जो बच्चा करेक्ट आंसर देगा उसकी तो फिर बल्ले बल्ले है ना, तो जल्दी से एक बार ट्राई कर लो, है ना। अगर थोड़ा सा कंफ्यूजिंग लग रहा होगा तो मैं बहुत ईजी कर दूंगी आपको, पूरा समझाया है मैंने, ठीक है। क्या है समझाया, बस थोड़ा सा इंग्लिश है और थोड़ा सा लेंदी पैराग्राफ है, आपको उसको पढ़ना है बस, कुछ नहीं है, राइट। बाकी तो बहुत ईजी है, बाकी तो बहुत ईजी है, राइट। तो जल्दी से कर दीजिए, आपके पांच सेकेंड शो होते हैं अब। Five, four, three, two, one, time up, time up. चलिए तो देखते हैं बेटा, इनका कहना है कि प्रोस्थेटिक ग्रुप जो होते हैं आर क्या होते हैं, ऑर्गेनिक कंपाउंड। क्या मैंने बोला था कि प्रोस्थेटिक ग्रुप क्या होता है बेटा, ऑर्गेनिक कंपाउंड, ठीक है, ऑर्गेनिक कंपाउंड हो गया। फिर उसके बाद क्या बोल रहे हैं ये, distinguish from the other cofactor in being. ये जो प्रोस्थेटिक ग्रुप होते हैं, मैंने क्या बोला था, प्रोस्थेटिक ग्रुप जो है पकड़ के जकड़ के रखते हैं, मतलब क्या होते हैं, टाइटली बाउंड। तो यहां क्या आ जाएगा, टाइटली बाउंड। क्या होता है बेटा ये, टाइटली बाउंड होता है, right. Tightly bound to the apoenzyme, for example in peroxidase and in which catalyse. तो यहाँ पेरोक्सीडेज और दूसरा एंजाइम कौन सा होता था, कैटालेज। मैंने बोला था ना पेरोक्सीडेज एंड कैटालेज, ठीक है। तो यहाँ को क्या आ जाएगा, catalase. Catalyse the breakdown of hydrogen peroxide. तो पेरोक्सीडेज और कैटालेज जो है ये दोनों क्या है, एंजाइम है जो कि किसको ब्रेक करते हैं, एच टू ओ टू को, हाइड्रोजन पेरोक्साइड को। टू वाटर, किसमें तोड़ते हैं, वाटर में। एंड किसमें तोड़ेंगे बताइए, हाँ, एंड यहां पर ऑक्सीजन होगा। And dash is the prosthetic group. यहां पर बेटा इन पेरोक्सीडेज एंड कैटालेज एंजाइम में कौन सा ग्रुप प्रोस्थेटिक होता है, तो मैंने आपको लिखवाया था हीम ग्रुप। हीम ग्रुप क्या है बेटा, प्रोस्थेटिक ग्रुप है। हीम ग्रुप क्या है, प्रोस्थेटिक ग्रुप। अब देख लो क्या है, organic, tightly bound, catalase, O two haem. Organic, यहां ये दोनों तो कट, ऑर्गेनिक, ये भी ऑर्गेनिक होता है, कोएंजाइम भी ऑर्गेनिक होता है, तो ये दोनों तो कट हो गए। Okay, tightly bound, loosely bound, ये हट, हट गया। कैटालेज, ऑक्सीजन एंड हीम। तो फर्स्ट ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। फर्स्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर। तो जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लीजिए बेटा इसका, जल्दी से स्क्रीनशॉट लीजिए। क्या होता है यहाँ पर एच टू ओ टू जो है वो किसमें कन्वर्ट होता है, एच टू ओ में plus half O two, right, किसमें, हाफ ओ टू में, इन द प्रेजेंस ऑफ कौन सा एंजाइम, कैटालेज। कौन सा, कैटालेज या पेरोक्सीडेज।
कैटालेज या परऑक्सीडेज, राइट। और इस कैटालेज में हीम ग्रुप क्या होता है? प्रोस्थेटिक ग्रुप। ओके, चलिए, तो क्या आपने स्क्रीनशॉट ले लिया है? बताइए, एक बार चेक कर लेते हैं हम। हाँ बिल्कुल सही है, जल्दी से स्क्रीनशॉट लीजिए। ओके, आंसर के साथ भी एक बार स्क्रीनशॉट ले लिया करो, है ना। तो cellulose is the polymer of, बेटा सेल्यूलोज जो है ये क्या है? पॉलीसेकेराइड है। सेल्यूलोज क्या होता है? पॉलीसेकेराइड। इतना मैंने बता दिया, अब आगे का आप बताइए किससे मिलकर बना होता है, इसकी मोनोसेकेराइड यूनिट क्या होती है, जल्दी बताइए। कैसा स्ट्रक्चर होता है ये जल्दी बताइए, जल्दी जल्दी फटाफट जल्दी बताइए कैसा स्ट्रक्चर होता है ये। नॉन हेलिकल, कैसा होता है? नॉन हेलिकल स्ट्रक्चर होता है। कैसा होता है? नॉन हेलिकल स्ट्रक्चर, ठीक है। और क्या बताना था इसके बारे में? इसमें बीटा ग्लूकोज जो है, बीटा ग्लूकोज जो है क्या होती है? मोनोमर होता है। तो मोनोमर यूनिट क्या है यहाँ पर? Beta glucose. बीटा ग्लूकोज जुड़ते जाते हैं और क्या बनाते हैं बताइए? यहाँ पर सेल्यूलोज को बनाते हैं, राइट। तो अल्फा डी ग्लूकोज नहीं, beta D glucose, alpha D glucose, beta fructose. क्या होता है आपका? बीटा डी ग्लूकोज। क्या होता है बेटा? बीटा डी ग्लूकोज, राइट। तो जल्दी से स्क्रीनशॉट लीजिए जल्दी से। यहाँ आप चाहो तो, और आपको तो पता ना डेक्स्ट्रो रोटेटरी, लीवो रोटेटरी, तो यहाँ ये कौन सा है? बीटा डी ग्लूकोज है। क्या है? Beta D glucose, right. Fifth carbon पर अगर हाइड्रोक्सिल ग्रुप राइट साइड है तो डी डेक्स्ट्रो रोटेटरी, लेफ्ट साइड है तो लीवो रोटेटरी, राइट। ये तो पता है आपको। चलिए जल्दी से स्क्रीनशॉट लीजिए इसका। ओके तो चलते हैं, हाँ चेक कर लिया आपने, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा, which of the following is a homopolysaccharide. तो इसमें से होमोपॉलीसेकेराइड कौन है, है ना। पहला है हेपेरिन, दूसरा है inulin, pectin and hyaluronic acid. कौन सा इसमें से होमोपॉलीसेकेराइड होगा? जल्दी बताइए कौन होगा बेटा होमोपॉलीसेकेराइड। तो जब मैंने आपको इन्यूलिन पढ़ाया था, क्या पढ़ाया था? इन्यूलिन, राइट। तो इन्यूलिन मैंने बताया था कि इन्यूलिन जो है वो किसका होमोपॉलीमर है? इन्यूलिन जो है होमोपॉलीमर ऑफ फ्रक्टोज, ठीक है। किसका है? होमोपॉलीमर ऑफ, या मैं बोलूं होमोपॉलीसेकेराइड ऑफ फ्रक्टोज, है ना। और कहाँ से एक्सट्रैक्ट किया जाता है, कहाँ से ऑब्टेन किया जाता है बेटा बताइए? Root of dahlia and atricoat, क्या बताया था कि नहीं? और किसके लिए यूज किया जाता है? Use for the measure of GFR, ठीक है। कहाँ से ऑब्टेन किया जाता है? Obtain from, from Roots of dahlia and apricot, ठीक है, डहलिया एंड एट्रिकोट, और use for measure, use for measure GFR, किसको मेजर करने के लिए? जीएफआर को मेजर करने के लिए, राइट। तो यहाँ पर हमारा आंसर क्या हो जाएगा? इन्यूलिन, क्योंकि इन्यूलिन क्या है? होमोपॉलीसेकेराइड है, किसका? फ्रक्टोज का। किसका? फ्रक्टोज का, राइट। तो जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, जल्दी से स्क्रीनशॉट लीजिए बेटा। क्या आपने स्क्रीनशॉट ले लिया है? तो आंसर क्या है आपका? बी इन्यूलिन। ओके, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। और आज का नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 38। क्वेश्चन नंबर 38 है ह्यूमन हीमोग्लोबिन कंटेन्स। तो ह्यूमन हीमोग्लोबिन जो है, इसमें ह्यूमन हीमोग्लोबिन में क्या प्रेजेंट होता है? पेप्टाइड चेन, दो अल्फा ग्लोबिन, दो बीटा ग्लोबिन चेन होती है, राइट। तो ये ग्लोबिन चेन क्या है? पॉलीपेप्टाइड चेन होती है। अब ये पॉलीपेप्टाइड चेन यहाँ पर है, तो ये हीमोग्लोबिन का स्ट्रक्चर जो है वो सेकेंडरी स्ट्रक्चर ऑफ प्रोटीन होता है, टर्शरी स्ट्रक्चर ऑफ प्रोटीन होता है, या क्वाटरनरी स्ट्रक्चर ऑफ प्रोटीन होता है, या ऑल ऑफ दीज। जल्दी बताइए, मैंने आपको एग्जाम्पल में लिखवाया था, मैंने जब टाइप्स ऑफ या स्ट्रक्चर्स ऑफ प्रोटीन जब पढ़ाया था तो मैंने वहां लिखवाया था प्राइमरी प्रोटीन क्या है, सेकेंडरी में alpha helix, beta pleated, and आपको मैंने क्या पढ़ाया था जल्दी बताइए, ट्रिपल हेलिक्स पढ़ाया था, राइट। फिर मैंने पढ़ाया था tertiary structure, quaternary structure. Tertiary structure के एग्जाम्पल क्या क्या थे आपके? हीमो, अ, मायोग्लोबिन और एंजाइम। और टर्शरी के क्वाटरनरी का एग्जाम्पल क्या था आपका? जल्दी बताइए, हीमोग्लोबिन। क्या था? हीमोग्लोबिन। तो यहाँ पर ऑप्शन डी क्या हो जाएगा? करेक्ट। ऑप्शन सी जो है वो क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर, राइट। तो जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ऑप्शन सी क्या हो जाएगा बेटा? करेक्ट आंसर। तो देख लेते हैं, एक बार चेक कर लेते हैं, बिल्कुल सही है, राइट, बिल्कुल सही है। तो आगे बढ़ते हैं बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। और आज का नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 39। क्वेश्चन नंबर 39 है फिल इन द ब्लैंक्स। तो हमको यहाँ पर कुछ कुछ ब्लैंक्स दिए हैं, उनको फिल करना है। Essential amino acids, non essential amino acids. तो कौन सा अमाइनो एसिड इसेंशियल है, कौन सा नॉन इसेंशियल है, जल्दी बताइए। तो आपको इसेंशियल याद रखने हैं, नॉन इसेंशियल आप वैसे ही निकाल लोगे। कैसे याद रखना था? टी वी मिल पाथ। कैसे याद रखना था जल्दी बताइए? टी वी मिल पाथ। तो देखिए पहला कौन सा हो जाएगा? ट्रिप्टोफैन। क्या हो जाएगा? ट्रिप्टोफैन।
ओके, उसके बाद वैलिन लिखा हुआ है कहीं देख लेना आप, ठीक है। फिर क्या हो जाएगा, मीथियोनिन, आइसोल्यूसिन, लाइसिन, ल्यूसिन लिख लेते हैं फिर लाइसिन लिखेंगे, right. Leucine, lysine, phenyl alanine. अब यहाँ पर ना फ्लो फ्लो में एलानिन मत लिख देना है ना, क्योंकि यहाँ फ्लो फ्लो में आइसोल्यूसिन ल्यूसिन जा रहा है, यहाँ मत कर देना। फिनाइल एलानिन, आर्जिनिन, ये क्या है बेटा, आर्जिनिन। टी से क्या है, थ्रियोनिन, एंड एच से क्या है, हिस्टिडीन। तो एक चीज नोटिस करें आपने, यहाँ पर तीनों के तीनों कौन बेसिक अमाइनो एसिड आ गए एसेंशियल के अंदर, राइट। तो हम इसी से मैच कर लेते हैं। लाइसिन क्या है, lysine ma'am essential amino acid है, ल्यूसिन भी इसेंशियल अमाइनो एसिड है, मिथियोनिन भी इसेंशियल है, फिनाइल एलानिन भी इसेंशियल है, वेनिन भी, वेलिन भी इसेंशियल है, बट टायरोसिन नहीं है बेटा, वो थ्रियोनिन है, राइट। टायरोसिन नॉन इसेंशियल हो गया, एलानिन नॉन इसेंशियल हो गया, एंड सिस्टीन नॉन इसेंशियल हो गया, राइट। तो आप देख लो इस हिसाब से, जल्दी से बना लो, क्या हो जाएगा आपका यहाँ पर, ये तो गलत हो गया, ये भी गलत हो गया, हमें इसेंशियल नॉन इसेंशियल निकालना है ना, फिर ये सही हो गया और ये भी गलत हो गया, राइट। तो देख लीजिए एक बार, चेक कर लीजिए आंसर, जल्दी देख लीजिए, बिल्कुल सही है तो जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका। क्या आपने स्क्रीनशॉट ले लिया है बताइए, क्या आपने स्क्रीनशॉट ले लिया? तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, और आज का नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 40, which of the following describes the given graph correctly. Okay, तो यहाँ पर हमें एक ग्राफ दिया है किसके बीच में, पोटेंशियल एनर्जी के बीच में और रिएक्शन के बीच में, राइट। मैं ऑलरेडी आपको पहले एक क्वेश्चन में करवा चुकी हूँ आगे वालों में, ठीक है। तो यहाँ पर ये क्या है बेटा, सबस्ट्रेट है, ये क्या है, सबस्ट्रेट है, और ये क्या है, प्रोडक्ट, राइट। तो देखिए यहाँ पर ये, ये ग्राफ हुआ और दूसरा ग्राफ है ये, ओके। तो यहाँ पर बेटा ये लाइन हो गई किसकी, ये जो है ये क्या है, एक्टिवेशन एनर्जी, राइट। ये क्या है, एक्टिवेशन एनर्जी, और ये भी क्या है, एक्टिवेशन एनर्जी। इसको हम बोलते हैं ट्रांजिशन स्टेट, क्या बोलते हैं, ट्रांजिशन स्टेट, ठीक है, जो कि कैसी होती है? अनस्टेबल होती है। कैसी होती है? अनस्टेबल, राइट। तो यहाँ पर बेटा जब सबस्ट्रेट को हमको प्रोडक्ट में कन्वर्ट करना रहता है तो हमें इतनी एनर्जी देनी पड़ती है, जिसे हम कहते हैं एक्टिवेशन एनर्जी। क्या बोलते हैं? एक्टिवेशन एनर्जी। मतलब इतनी एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती है कि जो सबस्ट्रेट है वो प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो जाए, राइट। सेम यहाँ पर जो एक्टिवेशन एनर्जी है वो ज़्यादा दिख रही है आपको, क्या हो रही है? ज़्यादा। क्यों ज़्यादा दिख रही है? कैसे ज़्यादा दिख रही है मैम? देखो यहाँ पर इतनी ज़्यादा एक्टिवेशन एनर्जी देनी पड़ रही है और इस वाले ग्राफ में इतनी ही एक्टिवेशन एनर्जी देनी पड़ रही है, राइट। तो यहाँ जो एक्टिवेशन एनर्जी है वो ज़्यादा चाहिए, यहाँ कम चाहिए। ऐसा क्यों हो रहा है? जब मैं ये वाली रिएक्शन करा रही हूँ तो यहाँ पर मैंने एंजाइम को नहीं लिया, विदाउट एंजाइम मैंने जब ये रिएक्शन कराई तो मुझे एक्टिवेशन एनर्जी ज़्यादा देनी पड़ रही है, राइट। वहीं पर जब मैंने एंजाइम को ले लिया तो ये एक्टिवेशन एनर्जी क्या हो गई? कम। तो एंजाइम ने क्या कर दिया, इतनी एक्टिवेशन एनर्जी से इतनी एक्टिवेशन एनर्जी को डिक्रीज कर दिया, राइट। क्लियर है या नहीं? तो क्या बोल रहे हैं वही देखते हैं हम। अब बेटा एक बात और गौर करना, जैसे कि मैंने आपको लास्ट क्वेश्चन जो थे अपने उनमें बताया था कि यहाँ पर ये पोटेंशियल एनर्जी ज़्यादा है, यहाँ पर पोटेंशियल एनर्जी कम है, और मैंने आपको एक रिलेशन बताया था कि energy is inversely proportional to stability. और कुछ भी बोला था मैंने, और कुछ बोला था, और मैंने बोला था डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू एनर्जी जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है किसके? रिएक्टिविटी के। किसके? रिएक्टिविटी के। ओके, ऐसा ही कुछ बोला था मैंने। तो देखिए यहाँ पर बेटा एनर्जी ज्यादा, बताइए सबस्ट्रेट और प्रोडक्ट में किसकी एनर्जी ज्यादा है? तो हम वाई एक्सिस पे चलते हैं, यहाँ पर प्रोडक्ट आ रहा है और यहाँ पर सबस्ट्रेट आ रहा है, मतलब सबस्ट्रेट की एनर्जी ज्यादा, मतलब सबस्ट्रेट अनस्टेबल और प्रोडक्ट स्टेबल। तो स्टेबिलिटी की तरफ जाने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा? एनर्जी को रिलीज करना पड़ेगा, एनर्जी को छोड़ना पड़ेगा, तभी हम स्टेबल की तरफ आ पाएंगे, क्योंकि इसका इनवर्स रिलेशन है, राइट। तो यहाँ पर एनर्जी रिलीज होगी तो ये कौन सी प्रोसेस हो जाएगी? एक्सोथर्मिक। क्या हो जाएगी बेटा? एक्सोथर्मिक प्रोसेस, राइट। कौन सी प्रोसेस हो जाएगी? एक्सोथर्मिक। तो ये कौन सी प्रोसेस है आपकी? एक्सोथर्मिक। क्यों? क्योंकि यहाँ पर स्टेबिलिटी की तरफ आने के लिए एनर्जी क्या होगी? रिलीज होगी। क्या होगी? रिलीज, राइट। चलिए तो देख लेते हैं। इनका कहना है एंडोथर्मिक रिएक्शन है ये। क्यों एंडोथर्मिक होगी? अगर देखिए सपोज सबस्ट्रेट यहाँ होता और प्रोडक्ट यहाँ होता तो रिएक्शन एंडोथर्मिक होती, क्योंकि हम स्टेबल से अनस्टेबल की तरफ जा रहे हैं, राइट। बट यहाँ पर तो ये गलत हो गया, आगे की तो बात ही नहीं कर रहे हम। इनका ये पॉइंट गलत हो गया कि रिएक्शन कैसी है, एंडोथर्मिक। फिर बोल रहे हैं with energy A is presence of enzyme and B absence of enzyme. इनका कहना है ये जो एनर्जी है वो एंजाइम की प्रेजेंस में है और इतनी एनर्जी हमें एंजाइम के एब्सेंस में देनी पड़ रही है। ये तो उल्टा बोल दिया इन्होंने, मतलब क्या ही बोल रहे हैं भाई, क्या बोल रहे हैं, थोड़ा सोच समझ के तो बोलो, ठीक है। मतलब एंजाइम की वैल्यू ही भूल रहे हैं आप, उल्टा करवा रहे हो उसको। तो अब नेक्स्ट है एक्सोथर्मिक रिएक्शन। इनका कहना है ये एक्सोथर्मिक रिएक्शन है with energy A, energy A in presence of enzyme and B in absence of enzyme. ये बात सही बोल रहे हैं, राइट। बट हम ही, आ, अभी हम पूरे तरीके से रिलाई नहीं करेंगे क्योंकि अभी दो ऑप्शन और बचे हैं, राइट। हाँ, बट ये पूरे तरीके से करेक्ट है। एंडोथर्मिक रिएक्शन गलत आ गया, with energy A absence of enzyme और energy B presence of enzyme, ठीक है, ये भी गलत हो गया, ठीक है, मतलब ये तो ऊपर वाला ही पॉइंट हो गया। Exothermic reaction energy A absence of enzyme और energy B presence of enzyme, ये भी गलत हो गया। तो हमारा आंसर क्या जाएगा बेटा, जल्दी बताइए आंसर क्या जाएगा, बी। क्या जाएगा, बी, राइट। तो बी क्या हो जाएगा हमारा करेक्ट आंसर, बी क्या हो जाएगा करेक्ट आंसर, राइट। तो जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका, जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लीजिए। क्या आपने स्क्रीनशॉट ले लिया, एक बार चेक कर लो। हाँ बिल्कुल सही है, है ना। तो स्क्रीनशॉट ले लो इसका, क्या आपने स्क्रीनशॉट ले लिया है। तो हम आगे बढ़ते हैं। तो यहीं पर हमारे एमसीक्यूज खत्म होते हैं। टोटल हमने 40 एमसीक्यूज किए जिसमें हर एक टॉपिक को हमने अच्छे से कवर किया। I hope आज की सेशन आपको काफ़ी अच्छा लगा होगा। तो वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए एंड कमेंट करना बिल्कुल मत भूलेगा। तो आप हमें यूट्यूब चैनल पे तो ऑलरेडी फॉलो कर रहे होंगे ऐसा मैं सोच रही हूँ, और अगर अभी तक आपने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो किस बात की देरी, जल्दी फटाफट पहले यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए एंड बेल आइकन को क्लिक कर दीजिए, जिससे डेली बेसिस पर आपको नोटिफिकेशन मिलते रहे, डेली बेसिस पर आप recorded videos and live session attend कर सकें। इसके अलावा आप हमें फॉलो कर सकते हैं हमारे पेज पर, और पेज को फॉलो करने के लिए आपको क्या करना है, सिंपली गूगल या क्रोम पर जाना है एंड वहां टाइप करना है Magnet Brains. जैसे ही आप Magnet Brains टाइप करोगे तो आपको इस टाइप का एक पेज ओपन होगा। इस पेज में kindergarten to class twelfth class तक की कंप्लीट कोर्स की प्लेलिस्ट अवेलेबल है and specially eleventh and twelfth class के लिए यहाँ पर आपको स्ट्रीम वाइज प्लेलिस्ट अवेलेबल है, जैसे कि science stream, commerce stream, humanity stream. हर एक स्ट्रीम वाइज में आपको यहाँ पर कंप्लीट कोर्स के अंदर हर एक चैप्टर के अंदर क्या मिलने वाली है प्लेलिस्ट, और इस प्लेलिस्ट में क्या-क्या चीज़ें इंक्लूड है तो यहाँ पर हम ncert की पूरी थ्योरी करवाते हैं। ncert की थ्योरी के अलावा एडवांस थ्योरी जो आपको आपके कॉम्पिटेटिव एग्जाम में ज़रूरी है वो NCERT solution, MCQs, MIQs, one shot revision, quick revision and daily practice question. जी हाँ, इतना सारा हर एक चैप्टर के अंदर हम इंक्लूड करते हैं। इसके अलावा आप हमें फॉलो कर सकते हैं हमारी ऑफिशियल वेबसाइट पर, that is W W dot magnet Brains dot com और आप हमसे जुड़ सकते हैं हमारे सोशल मीडिया हैंडल्स के थ्रू, जैसे कि Facebook, Instagram, Twitter, Telegram and WhatsApp. आप अवेल कर सकते हैं E-Notes एंड E-book, जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है। तो चलते हैं Magnet Brains के टॉप कोर्सेज की तरफ। उससे पहले जान लीजिए कि Magnet Brains के दो चैनल हैं, हिंदी मीडियम चैनल जहां पर हम क्लास सिक्स टू ट्वेल्थ क्लास तक के कोर्सेज कराते हैं, वहीं पर इंग्लिश मीडियम चैनल जहां पर हम किंडरगार्टन टू क्लास ट्वेल्थ तक के सारे कोर्सेज कराते हैं। अब बात आती है इन दोनों चैनल पे कौन-कौन से कोर्सेज अवेलेबल हैं, तो यहाँ पर हम आपको cbse बोर्ड की प्रिपरेशन कराते हैं। किसकी? CBSE बोर्ड की। क्या सिर्फ CBSE बोर्ड की प्रिपरेशन कराई जाती है Magnet Brains के प्लेटफॉर्म पे? क्या Magnet Brains का प्लेटफॉर्म स्टेट बोर्ड्स वाले बच्चों के लिए नहीं है? क्या Magnet Brains से स्टेट बोर्ड्स वाले बच्चे फ्री एजुकेशन नहीं ले सकते? तो ऐसा बिल्कुल नहीं है, क्योंकि Magnet Brains CBSE बोर्ड के साथ स्टेट बोर्ड को भी इंक्लूड करता है, जैसे कि Delhi board, Bihar board, UP board, MP board, Rajasthan board, इसके साथ ही Vedic maths, crash course, spoken English. ये सारे के सारे टॉप कोर्सेज Magnet Brains आपको हाई क्वालिटी एजुकेशन के साथ हंड्रेड परसेंट फ्री में प्रोवाइड कराता है। जी हाँ, आपने सही सुना और मैंने यही कहा, Magnet Brains प्रोवाइड कराता है अनपेड सब्सक्रिप्शन। तो जुड़े रहिए मुझसे और Magnet Brains से। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।